सो गाइज फाइनली facebook का एक new update आ चुका है। अब सबका facebook page suspende होने वाला है। अगर आप ये एक छोटी सी सेटिंग नहीं करते हो तो, अगर ये सेटिंग नहीं करोगे तो भैया आप में कुछ भी डाटा नहीं दिखेगा, आपका टोटल एनालिटिक्स गायब हो जाएगा, आपका टोटल का टोटल कंटेंट गायब हो जाएगा। और इस परिस्थिति में अगर आपके पेज पे ये अपडेट आ गया, अगर आप इस वीडियो को इग्नोर करके चलोगे तो भैया आप छटपटा के मर जाओगे और आपको लगेगा कि भैया मेरा पेज डिलीट हो गया है। तो आखिर ऐसा facebook ने क्यों किया, इस परिस्थिति से हम कैसे बच सकते हैं, वो कौन सा सेटिंग है जिसको हमको करना चाहिए और इसके करने के पीछे facebook का क्या रीजन हो सकता है, सब कुछ डिटेल से आज के इस वीडियो में जानेंगे। तो आज का ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही कमाल का वीडियो होने वाला है, तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। यहां से आपको बिल्कुल डिटेल में समझाने के लिए मैंने अपने मोबाइल का स्क्रीन रिकॉर्डिंग ऑन कर दिया। स्क्रीन रिकॉर्डिंग ऑन करने के बाद सबसे पहले यहां पर आपको जाना है और आपको creator studio खोलना है। जैसे ही आप facebook का creator studio खोलिएगा तो आप में देखिएगा कुछ इस प्रकार का नोटिफिकेशन आप सभी में पॉपअप हो रहा होगा और मे बी जिनमें भी नहीं ये नोटिफिकेशन देखने को मिल रहा है, आज नहीं तो कल आप में भी ये नोटिफिकेशन देखने को मिलेगा। और यहां पर facebook का साफ साफ लिखना है कि creator studio is going away at the end of October. मतलब भैया creator studio है ना, ये बहुत जल्दी जाने वाला है एंड ऑफ द अक्टूबर, मतलब अक्टूबर के लास्ट तक creator studio जो है वो आपका चला जाएगा। You will still have access to all your content and data on Facebook, मतलब कि आप अपने जितने भी डाटा और जितने भी आपका कंटेंट है वो सारा का सारा एक्सेस facebook पे आप ले सकते हैं, ठीक है। और जैसे ही आप गो टू facebook पे क्लिक करते हैं, यहां से आपका facebook खुल जाता है। अगर भैया इसको कट कर देते हैं पर देखिएगा, और जैसे ही आप अपना creator studio खोलिएगा तो यहां पर देख सकते हैं कि आपका सारा का सारा डाटा ही गायब हो गया। ना ही मेरे व्यू मिनट दिखा रहा है, ना ही मेरे वीडियो एंगेजमेंट दिखा रहा है, ना ही मेरे नेट फॉलोअर दिखा रहा है, और यहां पर भैया कुछ भी नहीं दिखा रहा है। यहां पर रिसेंट पोस्ट में भी कुछ भी नहीं दिखा रहा है। मतलब मेरा जितना भी वीडियो था, जितना भी डाटा था, जितना भी मोनेटाइजेशन था, जितना भी डॉलर था, वो सारा का सारा गायब हो गया है। तो इस परिस्थिति में अगर आपके भी creator studio में कुछ इस प्रकार का नोटिफिकेशन देखने को मिल रहा है तो भैया घबराने की कोई बात नहीं है। facebook का एक नया अपडेट आया है जिसके तहत आपको पता होगा कि facebook, इंस्टा और व्हाट्सएप तीनों के तीनों मेटा के अंतर्गत आते हैं। जैसे ही आप facebook का मेटा बिजनेस सूट को खोलते हैं तो भैया उसमें आप तीनों के कंटेंट को एक ही बार में मैनेज कर सकते हैं। उसमें आप Instagram को भी मैनेज कर सकते हैं, उसमें आप facebook को भी मैनेज कर सकते हैं और उसमें आप व्हाट्सएप को भी लिंक करके उसके कंटेंट को भी मैनेज कर सकते हैं। लेकिन creator studio जो था वो स्पेशल और स्पेशल facebook के लिए ही बनाया गया था। अगर इसमें आप लॉगिन एक्सेस देते थे तो केवल और केवल facebook का पेज ही वहां पर लॉगिन होता था।
इसीलिए आपके जितने भी creator studio के डाटा वगैरह थे सारे चीज को रिमूव कर दिया जा रहा है। तो अगर आप में भी कुछ इस प्रकार का नोटिफिकेशन आ रहा है, अगर आप में भी कुछ इस प्रकार का डाटा दिख रहा है, अगर आप में भी कुछ बग दिख रहा है, तो टेंशन मत लीजिएगा। October, end of the October और नवंबर तक ये बग हो सकता है। अगर आपका डॉलर घट बढ़ रहा है, आपका आरपीएम वगैरह नहीं दिखा रहा है, तो किसी भी चीज में घबराने की जरूरत नहीं है। मैं जिंदा हूं भाई, आपको एक प्रॉब्लम भी नहीं होने दूंगा और आपके एक एक प्रॉब्लम पर वीडियो आएगा। तो इस परिस्थिति से आपको कैसे बचना है, तो इस परिस्थिति से बचने के लिए मैं तीन रीजन आपको बता देता हूं। सबसे पहले अगर आप अपना facebook खोलते हैं, यहां पर आप सर्च मारिए creator studio. जैसे ही आप creator studio लिखकर सर्च कीजिएगा तो यहां पर देख सकते हैं कि सबसे ऊपर के साइड में आपको एक creator studio दिख गया। सिंपली आपको creator studio पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप creator studio पे क्लिक कीजिएगा तो आपका प्रोफाइल से जितना भी पेज लॉगिन है वो सीधा का सीधा मेटा बिजनेस सूट के अंतर्गत आपका ले ले चल जाएगा। और यहां पर देख सकते हैं कि यहां से आप सब कुछ चेक कर सकते हो अपने। ये हो गया पहला ऑप्शन। या फिर अगर आप चाहोगे तो यहां पर आपको एक प्ले स्टोर में चले जाना है। प्ले स्टोर में जाने के बाद मेटा बिजनेस सूट का एक ऑफिशियल एप्लीकेशन है, तो यहां पर आपको लिखकर सर्च करना है मेटा सूट। जैसे ही आप मेटा बिजनेस सूट लिखकर सर्च कीजिएगा तो यहां पर देख सकते हैं कि ये वाला एप्लीकेशन आपके सामने आ जाएगा। सिंपली इस वाले एप्लीकेशन को आप इंस्टॉल कर लीजिएगा। जैसे ही आप इस वाले एप्लीकेशन को इंस्टॉल कीजिएगा, इस वाले एप्लीकेशन को इंस्टॉल करने के बाद जैसे ही आप इसको ओपन कीजिएगा तो देखिए आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिलेगा और यहां पर आपका facebook आईडी का नाम आ जाएगा। तो कंटिन्यू एज बादशाह गोल्डन, मतलब मेरा facebook प्रोफाइल का नाम है, तो वहां पर भी जाकर आप उसको फॉलो कर सकते हैं, ठीक है। और जैसे यहाँ पर सर्च कीजिएगा, अलाउ कर देना है, यहाँ से नेक्स्ट कर देना है, फिर से यहाँ पर नेक्स्ट कर देना है, फिर से यहाँ पर आएगा, फिर से यहाँ पर आपको नेक्स्ट कर देना है, फिर से यहाँ पर आएगा, यहाँ पर आपको डन कर देना है। डन करने के बाद यहाँ से देख सकते हैं कि आपका सारा पेज आ जाएगा। तो जिस भी पेज पर आप क्लिक करोगे यहाँ से देख सकते हैं कि फॉलोअर, आपका कंटेंट, आपका कंटेंट वगैरह को मैनेज कर सकते हो कि आपके वीडियो पे कितने व्यूज आते हैं, आपके पोस्ट पे कितने लाइक जाते हैं, आपके लाइव पे कितने व्यूज आते हैं। ऑल टूल्स पे क्लिक करोगे तो यहाँ पर और भी बहुत सारा टूल्स देखने को मिल जाएगा। या फिर अगर आप चाहते हो मोबाइल से लफड़ा नहीं पालना है, हमको कोई भी एप्लीकेशन इंस्टॉल नहीं करना है, तब हम क्या करें सर, हमको बता दो। तो उसके लिए आपको क्या करना है, गूगल क्रोम पे चले जाना है। गूगल क्रोम पे जाने के बाद यहां पर आपको सर्च करना है creator studio. आप creator studio लिख के सर्च कीजिएगा, यहां पर आपको थ्री डॉट पे क्लिक करके डेस्कटॉप मोड को आपको ऑन कर लेना है। आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। तो जैसे ही आप creator studio पे क्लिक कीजिएगा तो ये आपका डेस्कटॉप मोड में creator studio खुल जाएगा और यहीं से आप अपने कंटेंट वगैरह को अपलोड कीजिएगा, जिससे आपके कंटेंट में टैग लगाने का ऑप्शन मिल जाएगा, आप में टाइटल लगाने का ऑप्शन मिल जाएगा, आपके कंटेंट में थंबनेल लगाने का ऑप्शन मिल जाएगा। अगर facebook पर वीडियो किस प्रकार से अपलोड किया जाता है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा, वो वाला वीडियो आप देख लीजिएगा। Facebook की वीडियो कैसे वायरल करें, अगर वो वीडियो आप देखना चाहते हो तो उसका भी लिंक मैंने इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, तो डिस्क्रिप्शन में जाइएगा और उस वीडियो के लिंक पर क्लिक करके दोनों वीडियो देखिएगा और facebook के कंटेंट को वायरल कीजिएगा, उसको मोनेटाइज कीजिएगा और उससे पैसे कमाइएगा। आज का जानकारी आपको कैसा लगा कमेंट जरूर कीजिएगा। वीडियो पसंद आता है वीडियो को शेयर लाइक कमेंट कर दिया कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए दीजिए भाई को इजाजत, धन्यवाद।